तेरी कृपा से मिला है ये नव जीवन भगवन तेरी दया से मिला है ये नव जीवन। कुछ नहीं है पास मेरे, कुछ नहीं है पास मेरे, मैं करूं जो तुमको अर्पण। भगवन तेरी कृपा से मिला है ये नव जीवन। भगवन जग के झूठे नाते देखे, देखे झूठे बंधन भगवन, देखे झूठे बंधन। रंग बदलती दुनिया देखी, झूठे सारे आकर्षण भगवन, झूठे सारे आकर्षण। जग का ये भ्रम देख के टूटा, जग का ये भ्रम देख के टूटा, टूटा मन का दर्पण। भगवन तेरी कृपा से मिला है ये नव जीवन। भगवन।
आज तीस तारीख के महावाक्य है। बाबा कहते, मीठे बच्चे, बाप की श्रीमत तुम्हें सदा सुखी बनाने वाली है, इसीलिए देहधारी वो की मत छोड़ो, बाप के श्रीमत पर चलो। प्रश्न है, किन बच्चों के बुद्धि का भटकना अभी तक बंद नहीं हुआ है? बच्चे तो है, फिर भी अभी तक भटकना बंद नहीं हुआ है। बाबा कहते उत्तर है, जिन्हें ऊंचते ऊंच बाप के मत में व ईश्वरीय मत में भरोसा नहीं है।
उनकी, उनका भटकना अभी तक बंद नहीं हुआ। बाप में पूरा निश्चय न होने के कारण दोनों तरफ पाँव रखते हैं। और दोनों तरफ पाँव रखने वालों का क्या होता है, ये तो हम समझ सकते हैं। तब बाबा कहता भक्त गंगा स्नान आदि भी करेंगे और बाप के श्रीमत पर भी चलेंगे। कितना जानता है बाबा। ऐसे बच्चों का क्या हाल होगा? श्रीमत पर पूरा नहीं चलते, इसलिए धक्के खाते हैं। श्रीमती तो बचाएगी, हाँ, बाबा कहता श्रीमत पर नहीं चलते इसलिए धक्का धोखा खाते रहते हैं। गीत है, इस पाप की दुनिया से और कहीं ले चल। हाँ, इसका मतलब ये रहने लायक नहीं बची है। ओम शांति। बच्चों ने यह भक्ति का गीत सुना। अब तुम ऐसे नहीं कहते, तुम जानते हो हमको ऊंच ते ऊंच बाप मिला है, वह एक ही ऊंच ते ऊंच है, बाकी जो भी इस समय के मनुष्य मात्र है वह सब तो नीच है ना। भाई देवताओं के मुकाबले तो नीचे ही कहेंगे ना, तो बाबा कहता नीच है ना। ऊंच ऊंच ते ऊंच मनुष्य भी भारत में है, यह देवी देवता ही थे, उनकी ही महिमा है सर्वगुण संपन्न। कितनी बड़ी महिमा है कि सर्वगुण संपन्न। अब मनुष्य को यह पता नहीं कि इन देवताओं को इतना ऊंचा किसने बनाया। अभी तो बिल्कुल ही पतित हो पड़े। ऊंच ते ऊंच साधु संत आदि सब उनकी साधना करते, ऐसे साधु वो पिछाड़ी मनुष्य आधा कल्प भटके हैं। द्वापर से क्या किया, आधा कल्प भटके हैं। अभी तुम जानते हो बाप आया हुआ है, <coughs> हम बाप के पास जाते हैं, वह हमको श्रीमत देकर श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ सदा सुखी बनाता है। कितना सुखी बनाता है, हाँ, जो आधा कल्प दुख का नाम निशान नहीं रहता। रावण के मत पर तुम कितने तुच्छ बुद्धि बने, अब तुम और किसी के मत पर न चल। मुझे पतित पावन बाप को बुलाया है, फिर भी डूबोने वालों के पिछाड़ी तुम क्यों पड़ते हो।
हाँ, डूबोने वालों के पिछाड़ी तुम क्यों पड़ते हो? एक के मत को छोड़ अनेकों के पास धक्के क्यों खाते रहते? कोई बच्चे ज्ञान भी सुनते रहेंगे और फिर हाँ, कैसा बाबा जाने जानन हारे, ज्ञान भी सुनते रहेंगे और फिर जाकर गंगा स्नान भी करेंगे और साधुओं के पास भी जाएंगे। पुराने काम छोड़े नहीं है। बाप कहते वह गंगा कोई पतित पावनी तो है नहीं, फिर भी तुम मनुष्य के मत पर जाए स्नान आदि करेंगे तो बाप कहेंगे, बाप को भी लगेगा ना, तो बाबा कहता बाप कहेंगे ऊंच ते ऊंच बाप के मत में भी भरोसा नहीं है। एक तरफ है ईश्वरीय मत और दूसरे तरफ है, कितने दूर का जानता है बाबा, दूसरे तरफ है आसुरी मत, उनका क्या हाल होगा। दोनों तरफ पाव रखे तो चीर पड़ेंगे। बाप में भी पूरा निश्चय नहीं रखते, कहते भी है बाबा हम आपके हैं, आपके श्रीमत पर हम श्रेष्ठ बनेंगे। लगता भी दिल को, गाते भी है कि आपके श्रीमत पर हम श्रेष्ठ बनेंगे। हमको ऊंच ते ऊंच बाप के मत पर अपना कदम रखना है। शांति धाम सुख धाम का मालिक तो बाप ही बनाएगा ना, रचेता है ना, तो बाबा कहता बाप ही बनाएगा। फिर बाप कहते जिसके शरीर में मैंने प्रवेश किया उसने तो बारह गुरु किए। हाँ, बाबा को गुरुओं में भी कितना रिस्पेक्ट था। हाँ, कहते हैं बाबा कहता बारह गुरु किए फिर भी तमो प्रधान बने, फायदा कुछ भी नहीं हुआ। अब बाप मिलता है तो सभी को छोड़ दिया, ऊंच ते ऊंच बाप मिला और बाप ने कहा hear no evil see no evil. हाँ, बहुत देख लिया सुन लिया। हाँ, बाबा कहता न बुरा देखना है, न बोलना है, न सुनना है। परंतु है मनुष्य बिल्कुल पतित तमो प्रधान। यह भी कहते हैं श्रीमत पर नहीं चल सकते, ताकत नहीं, माया धक्का माया धक्का खिलाती रहती, क्योंकि कारण है रावण है दुश्मन और राम है मित्र। कोई राम कहते, कोई शिव कहते हैं। रावण को जलाते, राम को कभी जलाते नहीं है। तो बाबा कहता राम है मित्र, कोई शिव कहते, असली नाम है शिव बाबा। मैं पुनर्जन्म में नहीं आता, मेरा ड्रामा में नाम शिव रखा हुआ है। एक चीज के सौ नाम रखने से मनुष्य मूंझे हुए हैं। कितने नाम है, जैसे जैसे बाबा ने कर्तव्य किया ऐसे ऐसे भक्तों ने नाम रख दिए। तो बाबा कहता जिसको जो आया नाम रख दिया, असली मेरा नाम शिव है। मैं इस शरीर में प्रवेश करता हूँ, मैं कोई श्री कृष्ण आदि में नहीं आता। वह समझते हैं विष्णु तो सूक्ष्म वतन में रहने वाला है, वास्तव में वह है युगल रूप। प्रवृत्ति मार्ग के बाकी चार भुजाएं कोई होती नहीं। कंबाइन होने के कारण चतुर्भुज दिखाया। बाबा कहता चार भुजा कोई होती नहीं। चार भुजा माना प्रवृत्ति मार्ग, तो दो दो भुजाएं हुई ना निर्वृत्ति मार्ग। बाप ने प्रवृत्ति मार्ग का धर्म स्थापन किया, सन्यासी निर्वृत्ति धर्म के हैं, प्रवृत्ति मार्ग वाले है ना। फिर पावन से पतित बनते, इसलिए सृष्टि को थमाने के लिए सन्यासियों का पार्ट है। देखो बाबा कितनी महिमा करता उनकी कि सृष्टि को थमाने के लिए सन्यासियों का पार्ट है। मरम्मत चाहिए ना। पवित्र बना, पवित्र बनने की यह भी लाखों करोड़ों है। मेला जब लगता है तो बहुत आते। वह बाबा कहते हैं खाना फेंकते नहीं, गृहस्थी वो की पालना पर चलते। कर्म संन्यास किया फिर भोजन कहाँ से खाएंगे, तो गृहस्थी वो से खाते हैं। खाने का महत्व है ना, बहुतों को आदत होती भर भर के लेना और फेंकना, लेकिन देखा जाता है सन्यासी वो को कई भक्त आत्माओं को भोजन की बहुत वैल्यू होती है। तब बाबा आज याद कर रहे कि वो कभी भी खाना फेंकते नहीं है। गृहस्थी लोग समझते यह भी हमारा दान हुआ, यह भी पुजारी पतित था, फिर अभी श्रीमत पर चल पावन बन रहा, बाप से वर्षा लेने का पुरुषार्थ कर रहा, तभी कहते फॉलो फादर करो। हाँ, बाबा के कदम हमारे लिए निशान है, बस निशाने कदमों पे कदम रख के आगे बढ़ते चले तो मंजिल बड़ी आसान है। तब बाबा कहता फॉलो फादर करो। माया हर बात में पिछाड़ती है। देह अभिमान से ही मनुष्य गफलत करते, भले गरीब है व साहूकार, परंतु देह अभिमान जब टूटे ना, देह अभिमान टूटना ही है, यह बड़ी मेहनत है। बाप कहते तुम अपने को आत्मा समझो, देही से पार्ट बजाओ। करना सब कुछ है, पर कला भी सिखाई कि अपने को आत्मा समझो, देही से पार्ट बजाओ। तुम देह अभिमान में क्यों आते हो? ड्रामा अनुसार देह अभिमान में भी आना ही है। ये समय तो पक्के देही अभिमानी बन पड़े। बाप कहते तुम तो आत्मा हो, आत्मा ही सब कुछ करती है। आत्मा निकल जाए इसकी क्या कीमत है? आ, मिट्टी कहा जाता। बाबा कहता आत्मा शरीर से अलग हो जाए, फिर शरीर को काटे आवाज आदि कुछ लगेगी नहीं। आत्मा कहती मेरे शरीर को दुख मत दो। एहसास तो आत्मा करती है ना कि मेरे शरीर को दुख मत दो। आत्मा अविनाशी है और शरीर विनाशी है। अपने को आत्मा समझो और मुझे बाप को याद करो। कितने बार कहा एक पेज में कि अपने को आत्मा समझो और मुझे एक बाप को याद करो। देह अभिमान छोड़ो। हमारे दुखों का कारण क्या बना? यह देह अभिमान। जैसा देह अभिमान बढ़ता गया तो सृष्टि पे दुख बढ़ता चला गया। बाबा कहता तुम बच्चे जानते हो देही अभिमानी बनेंगे उतना तंदुरुस्त और निरोगी बनते जाएंगे। इस योग से ही तुम 21 जन्म निरोगी बनोगे। न डॉक्टर न वकील न क्या बाबा कितना निरोगी बनाता हमें। भविष्य तो छोड़ो पर इस जीवन में भी बहुत मदद करता है। बाबा कहता जितना बनेंगे उतना ऊंच पद भी पाएंगे, सजावों से बचेंगे, नहीं तो सजाएं बहुत खानी पड़ेगी। तो कितना देही अभिमानी बनना है। कोई वो के तकदीर में यह ज्ञान नहीं है जब तक तुम्हारे कुल में न आए, ब्राह्मण न बने। बाबा कहता तुम्हारे कुल में न आए अथवा ब्रह्मा मुख वंशावली न बने। हाँ? बाबा का धर्म का बच्चा न बने, संगम युगी ब्राह्मण न बने, तब तक वर्षा कहाँ से लेगा? तो बाबा कहता तो ब्राह्मण बनने बिगर देवता कैसे बनेंगे? भले आते बहुत है, बाबा बाबा लिखते अथवा कहते भी हैं, परंतु सिर्फ कहने मात्र। ऊपरी ऊपरी क्या होगा? हम्म? बाबा कहता सिर्फ कहने मात्र, दिखावटी चीज लंबे समय तक नहीं रह सकती। तब बाबा कहता लिखते भी है अथवा बाबा बाबा कहते, परंतु सिर्फ कहने मात्र। एक दो चिट्ठी लिखी और फिर गुम। वह भी सतयुग में आएंगे, परंतु प्रजा में। प्रजा तो बहुत बननी है ना। कितनी प्रजा चाहिए राजे राजवाड़े में? सतयुग में तो राजा के संग नौ लाख प्रजा चाहिए ना। तो बाबा कहता आगे चल, जब बहुत दुख होगा तो बहुत भागेंगे, आवाज होगी भगवान आया। तुम्हारे भी बहुत सेंटर खुल जाएंगे। अभी तो क्या करना पड़ा, सेंटर पर आने के लिए भी मना करना पड़ा। और बाबा कहता तुम्हारे बहुत सेंटर खुल जाएंगे। तुम बच्चों का काम है देही अभिमानी बनना, देही अभिमानी बनना है। अर्जुन बहुत देह अभिमान है, अंत में कुछ भी देह अभिमान होगा, हाँ, अंत मते सोगति होगी। हाँ, बाबा कहता अंत में कुछ भी देह अभिमान होगा तो पद भी कम हो जाएगा। देह अभिमान क्या करेगा? नुकसान पहुंचाएगा ना, और देह अभिमान हमारा बहुत नुकसान कराएगा। बाबा कहता है ना सारे विकारों का जड़ क्या है? ये देह अभिमान। हाँ? बाबा आज कितना पक्का करा रहा है हमें देह अभिमान पे। हमें दुखी और किसी ने नहीं किया, पर हमारे अपने ही देह अभिमान हमारे दुख का कारण बना। बाबा कहता फिर आकर दास दासियां बनेंगे। दास दासियां भी नंबरवार ढेर होती है। राजाओं की दासी, राजाओं को दासियां दहेज में मिलती है, साहूकार को नहीं मिलती। हाँ, दासी किसको मिलेगी? राजघराने को। हाँ, बाबा कहता साहूकार को नहीं मिलती। बच्चों ने देखा राधे कितनी दासियां दहेज में ले आती है।
आगे चल तुमको बहुत साक्षात्कार होंगे। हल्की दासी बनने से तो शाहूकार प्रजा बनना अच्छा है। दासी नाम तो राजा के मुकाबले बहुत छोटा लगता है ना, हाँ, फर्क नहीं होगा, भेद नहीं होगा, पर राजा रानी के प्राप्ति में और दासी के प्राप्ति में तो अंतर होगी ना। महल के अंदर के भी दासी तो महल के बाहर के भी दासी गिनी जाएगी, पर चेंज कितना होगा। तब बाबा कहता साहूकार प्रजा बनना अच्छा है, दासी अक्षर खराब है, प्रजा में साहूकार बनना फिर भी अच्छा है। हाँ भाई, दासी कौन बनेगा और साहूकार प्रजा कौन बनेगी? अपने संस्कारों को चेंज नहीं किया तो हम कहाँ चले गए? दासी में। नंबर कम रहे तो नंबर कम वाला कहाँ जा सके, नहीं, पीछे की तरफ ही तो जाएगा। धन दान की अपन धारणा अच्छी नहीं की तो वो आत्मा कहाँ गई? साहूकार प्रजा में। तब बाबा कहता बाप का बनने से माया और ही खातरी करती, रुस्तम से रुस्तम होकर लड़ती है। वो भी तो देखेगी बेचारी, कहेंगे अभी तक तो मेरा गुलाम था और अब मुझे कहता चुप बैठ, वो क्यों चुप बैठी? हम्म, वो तो और और कड़े कड़े कर्ज लेकर आएगी। बाबा कहता रुस्तम से रुस्तम होकर लड़ती, दे अभिमान आ जाता है। शिव बाबा से भी मुंह फेर लेते हैं, बाबा को याद करना ही छोड़ देते। और बाबा कहता बाबा को याद करना छोड़ देते और ही फंस पड़ते। ऐसा बाप जो विश्व का मालिक बनाता, उनको याद करने की फुर्सत नहीं है। अच्छे अच्छे बच्चे शिव बाबा को भूल दे अभिमान में आ जाते, नहीं तो ऐसा बाप जो दान देता है। मुर्दे बराबर तो हो ही गए थे, बाबा ने कितना हमको दान देकर आत्मा में प्राण भरा, तो दान हुआ ना। तो बाबा कहता तो उनको याद करके पत्र तो लिखो, परंतु यह बात मत पूछो, माया एकदम नाक से पकड़ उड़ा देती। कदम कदम पर श्रीमत पर चलो तो कदम में पदम है। कहते हैं ना देवताओं के कदमों में पदन होते हैं। कैसे पदम होते? हमारा एक एक कदम बाबा के याद में उठे, बाबा के लिए उठे, यज्ञ के लिए उठे, तभी तो पदम जमा होंगे। तो बाबा कहता तुम अनगिनत धनवान बनते हो, वह गिनती नहीं होती। धन दौलत खेती बाड़ी सब मिलती है। वह खेती बाड़ी सब मिलती है। बाबा कहता खेती बाड़ी आदि सब मिलती है, वहाँ सोना ही सोना होता है। महल को महल ही सोने का बनाते तो क्या नहीं होगा। यह तो है भ्रष्टाचारी राज। यह सोना कितना महंगा हो गया। बाबा कहता यहाँ तो है भ्रष्टाचारी राज। यथा राजा रानी तथा प्रजा, सतयुग में यथा राजा रानी तथा प्रजा सब श्रेष्ठाचारी होते, परंतु मनुष्य के बुद्धि में बैठता थोड़ी है। जिनके बुद्धि में बैठ बैठना है, कैसे बैठा उनको खुद ही पता नहीं चला। बाबा कहता मनुष्य के बुद्धि में बैठता थोड़ा है, तमो प्रधान है। बाप कहते तुम भी ऐसे थे, यह भी ऐसा था। अभी मैं आकर देवता बनाता हूँ तो भी बनते नहीं, आपस में लड़ते झगड़ते रहते। मैं बहुत अच्छा हूँ, ऐसा हूँ। कितना जानता है। यह कोई समझता थोड़ी है कि हम दोजख में पड़े, हम रव रव नरक में पड़े। यह भी तुम बच्चे जानते हो। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार मनुष्य बिल्कुल नरक में पड़े, दिन रात चिंताओं में पड़े रहते हैं। अब है ना मनुष्य को चिंता, आखिर क्या होगा, ऐसा कब तक चलेगा। हाँ? तो बाबा कहता दिन रात चिंताओं में पड़े रहते हैं। ज्ञान मार्ग में जो आप समान बनाने की सेवा नहीं कर सकते, तेरे मेरे की चिंताओं में रहते, वह बीमार रोगी है। ये भी तो एक मन का रोग है, तेरी मेरी आवा की चिंता करना। तो बाबा कहता वह बीमार रोगी है। बाप के सिवाय और किसी को याद किया तो वे भी चारी हुए ना। बाप कहते और कोई की बात मत सुनो, मेरे से ही सुनो और मुझे ही याद करो। बहुत याद किया, बहुत सुन लिया। हाँ, अब बाबा कहता बचा हुआ छोटा सा ये जीवन मेरे ही सुनो और मेरे को ही याद करो। देवताओं को याद करो तो भी बेहतर है, मनुष्य को याद करने से कोई फायदा नहीं। यहाँ तो बाप कहते मेरे सिर भी क्या झुकते, तुम इस बाबा के पास जब आते हो तो शिव बाबा को याद करके आओ। बाबा पैर नहीं पड़ने देता, शिव बाबा को चरण नहीं है, तो बाबा कहता शिव बाबा को याद करके आओ। शिव बाबा को याद नहीं करते गोया पाप करते हो। बाबा कहते पहले तो पवित्र बनने की प्रतिज्ञा करो, शिव बाबा को याद करो। बहुत परहेज है, दवाई अच्छी दी तो परहेज भी, हाँ बाबा कहता बहुत परहेज है। बहुत मुश्किल कोई समझते, इतनी बुद्धि नहीं है, बाप से कैसे चलना है, इसमें तो बड़ी मेहनत चाहिए। माला का दाना बनना कोई मासी का घर थोड़ी है, मुख्य है बाप को याद करना। तुम बाप को याद नहीं कर सकते, बाप की सर्विस और बाप को याद करना चाहिए। बाबा रोज कहते अपना पोता मेल निकालो, हमारा क्या हो रहा है, कमाई हो रही, कहीं घाटा तो नहीं पड़ रहा। हाँ बाबा कहता जिन बच्चों को अपना कल्याण करने के ख्याल रहते वह हर प्रकार से पूरी पूरी परहेज करते रहेंगे। उनका खाना पीना बड़ा कैसे होगा? हाँ बाबा कहता उनका खाना पीना बड़ा सात्विक होगा, देवताओं जैसा। बाबा बच्चों के कल्याण के लिए कितना समझाते, इस प्रकार की परहेज चाहिए। बाबा कहता जांच करनी चाहिए, हमारा खाना पीना ऐसा तो नहीं, लोभ तो नहीं है। जब तक कर्मातीत अवस्था नहीं हुई तो माया उल्टा सुल्टा काम कराती रहेगी, कहीं ना कहीं फंसाने की कोशिश कराती रहेगी। उसमें टाइम पड़ा, फिर मालूम पड़ेगा अभी तो विनाश सामने है, आगे फेल हो गए, तुम देखेंगे कैसे बाम्स गिरते हैं। लगा जैसे बाबा आज ही बैठकर ये murli चला रहा, देख रहे संसार की हालत कैसी हो रही। तो बाबा कहता भारत में तो रक्त की नदियाँ बहनी हैं, वह बम से एक दो को खत्म कर देंगे, नेचुरल क्लिमेटिज होगी। मुसीबत सभी से जास्ती भारत पर है।
अपने ऊपर बहुत नजर रखनी है। हम क्या सर्विस करते, कितने को आप समान नर से नारायण बनाते। कोई कोई भक्ति में बहुत फंसे हुए हैं तो समझते यह बच्चियों को क्या पढ़ाएगी, समझते नहीं कि इनको पढ़ाने वाला बाप भगवान है। ये बच्चियाँ क्या पढ़ाएगी, पर उनको ये पता नहीं कि इनको पढ़ाने वाला भगवान है। थोड़ा पढ़ा हुआ है वा धन है तो लड़ने लग पड़ते, आबरू ही गवा देते। सदगुरु की निंदा कराने वाले ठोर न पाए, फिर पाई पैसे का पद जाकर पाए। कितना पक्का कराया, भगवान की गिलानी कराई तो क्या होगा। सदगुरु का निंदक ठोर न पाए, फिर पाई पैसे का पद जाकर पाएंगे। छोटा मोटा पद पाया, भगवान का बना, भगवान के घर आया, बाबा बाबा करा, तो बाबा के घर आई हुई आत्मा कभी खाली हाथ नहीं जाएगी। हाँ? तो बाबा कहता थोड़ा पाई पैसे का पद जाकर पाएंगे। अच्छा, मीठे मीठे सीखी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, और हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सारे बाबा दो पॉइंट्स में पक्का करा रहे। बाबा कहता पहली पॉइंट है आज की, तेरे मेरे के चिंताओं को छोड़, न तेरा है न मेरा है। हाँ? बाबा कहता तेरे मेरे के चिंताओं को छोड़, आप समान बनाने की सेवा करनी है, एक बाप से ही सुनना है, एक बाप से ही सुनना है, बाप को ही याद करना है। सुनना भी एक से है और याद एक बाप को करनी है। व्यभिचारी नहीं बनना है, भटकने वाले, हाँ, व्यभिचारी अनेकों को याद करने वाले नहीं बनना है। हाँ, बाप को ही याद करना है, व्यभिचारी नहीं बनना है। और दूसरा है अपने कल्याण के लिए खाने पीने की बहुत परहेज रखनी है।
किसी भी चीज में लोभ नहीं रखना है। ध्यान रहे, माया कोई भी उल्टा काम न करा दे। हमें अपने पे क्या नजर रखनी है कि ध्यान रहे माया कोई भी उल्टा काम न करा दे। लोभ भी बाबा ने पूरा निकाला, देह अभिमान भी पूरा निकाला। और बाबा आज वरदान दे रहे हमको। बाबा कहते प्रैक्टिकल जीवन द्वारा परमात्मा ज्ञान का प्रूफ देने वाले धर्म युद्ध में विजयी भव। सार है। अब धर्म युद्ध को स्टेज पर आना है। उस धर्म युद्ध में विजयी बनने का साधन है आपका प्रैक्टिकल जीवन। जहाँ धारणा है वह धर्म है, जहाँ धारणा चली गई वह धर्म तो अपने आप चला जाता है। तब बाबा कहता धर्म युद्ध में विजयी बनने का साधन है आपका प्रैक्टिकल जीवन। हमको बताना न पड़े, जो देखना है वह पन्ना फेर के सामने वाला देख ले, हाँ? तभी बाबा का नाम हम बाला करने के निमित्त बनेंगे। हाँ? तो बाबा ने हमको कितना पक्का कराया, क्योंकि परमात्मा ज्ञान का प्रूफ है प्रैक्टिकल जीवन। आपके मूर्त से ज्ञान और गुण प्रैक्टिकल में दिखाई दे, हाँ, जैसे हमारे दादियों में दिखाई देते, पुराने दादाओं में दिखाई देते, ज़्यादा बोलते नहीं, ज़्यादा क्लास नहीं कराते, पर उनका एक एक शब्द हमारे हृदय को स्पर्श क्यों करता? क्यों? कि बाबा के समान उन्हें अपना जीवन बना डाला, इसलिए आज उनकी दो बातें भी हमारे दिल को स्पर्श करती है। हाँ, लगता वो क्लास कराते रहे। तब बाबा कहता क्योंकि आजकल डिस्कस करने से अपने मूर्ति को सिद्ध नहीं कर सकते, लेकिन अपने प्रैक्टिकल धारणा मूर्त से एक सेकंड में किसी को भी शांत कर सकते हो। आवाज़ बढ़ाने की कला विज्ञान के साधनों में भी है, और हम कहते हैं हम भगवान की संतान हैं, साइलेंस के सागर के बच्चे हैं, हम अपने को हाँ, कितना ढालना चाहिए, हाँ, कि तो बाबा ने आज हमको पक्का कराया कि ये कौन सा समय है, धर्म युद्ध। और मुझे आज बाबा की ये बात बहुत अच्छी लगी कि धर्म युद्ध में विजयी बनने का साधन क्या है, आपका प्रैक्टिकल जीवन। और स्लोगन है बाबा कहता आत्मा को उज्जवल बनाने के लिए परमात्मा स्मृति से मन के उलझन को समाप्त करो। हाँ, अब तो सारी दुनिया के मन में जो उलझने हैं हाँ, हमें समाप्त करनी है, इसलिए अब हमारा अपने लिए टाइम देना पूरा हो गया। हाँ, बाबा कहता हमारे मन में बाबा के अलावा दूसरा कुछ भी न हो। हाँ, पक्का कराया, आत्मा को उज्जवल बनाने के लिए परमात्मा स्मृति से मन के उलझन को समाप्त करो। ओम शांति। कितना पक्का कराया बाबा, कितना जानता है।
बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए। बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए। दिल का नाता जुड़ा जब से, दिल का नाता जुड़ा जब से, हर गम से अनजान हुए। बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए। दिल का नाता जुड़ा जब से, हर गम से अनजान हुए हो। बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए। सुख मिला, शक्ति मिली, मिली है लाखों खुशियाँ। सुख मिला, शक्ति मिली, मिली है लाखों खुशियाँ। जैसे हो गुलों से गुलशन यूं ही सजी हमारी दुनिया। नजरों से तेरी नजर मिली तो हम कितने निहाल हुए। बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए। बनी हंसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आए। बनी हंसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आए। हाथों की बदली लकीरें आपसे हम मिलन मनाए। तेरे रंग में रंग कर बाबा हम कितने महान हुए। बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए। बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए। दिल का नाता जुड़ा जब से हर गम से अनजान हुए। बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए। बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए।